हेलो फ्रेंड, नमस्कार। घर में काम करते करते हम होम मेकर्स परेशान हो जाते हैं और हम सोचते हैं काश हमें कुछ टिप्स मिल जाएं जिससे हमारा काम करना आसान हो और काफ़ी पैसे की बचत हो। फ्रेंड्स, फोक हर किसी के घर में होता है। फॉर फोक का आज बहुत ही नायाब सा तरीका मैं बताऊंगी कि इसका क्या यूज़ किया जाए। क्लिप्स आप सबके बालों में लगाने वाली क्लिप हो या फ्रेंड्स कपड़े पे लगाने वाली क्लिप, इसका बहुत ही यूनिक सा इस्तेमाल, कैसे इस्तेमाल करके हम ढेर सारे पैसे बचाएंगे फ्रेंड्स। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बताना। तो ये जो बालों में लगाने वाली क्लिप हो फ्रेंड या आप कपड़े वाली, कपड़े वाली क्लिप बहुत अच्छी होती है फ्रेंड्स। इस तरह से इसके होल्ड कर लीजिए, आप पूरी तरह से इसमें धीमे धीमे लपेट लीजिए। लपेटने के बाद आगे आप देखेंगे कि जो माइक्रोफोन है हमारा उसमें फंस गया है, तो ये फंसने के कारण टूट जाता है और ये बहुत ही कॉस्टली होता है बाज़ार में। आजकल तो मोबाइल के साथ नहीं आता था है, पहले तो हर मोबाइल के साथ मिल जाता था तो लोग मोबाइल चेंज करते थे तो घर में काफ़ी होता, पर अब तो पुराने ही रखे हुए हैं क्योंकि ये मैं मेरे बहुत पुराने मोबाइल का है फ्रेंड्स। मोबाइल तो ख़राब हो गई पर ये आज भी ठीक है। और इस तरह से मैं रबर बैंड में अरेंज करके रखती हूँ या कभी गलती से ओपन हो गया और ऐसे रख के चले गए तो ये आपस में फंस जाते हैं। अगर जल्दी जल्दी कोई इसे छूता है या बच्चे छू लेते हैं तो इनके टूटने का खतरा रहता है फ्रेंड। वैसे तो मेरे घर में बच्चे नहीं हैं फ्रेंड्स, अगर जिनके घर में बच्चे होते हैं तो वो ज़्यादा माइक्रोफोन की तरफ दौड़ते हैं और उन्हें खींच कर तोड़ देते हैं। तो इस तरह से अगर आप माइक्रोफोन को अपने इस तरह की क्लिप्स में रख देंगे, क्योंकि ये क्लिप हर किसी के पास होती है फ्रेंड्स, तो ये बहुत अच्छे से अरेंज हो जाएगा, घर में भी इधर उधर नहीं फैलेगा, ना ही आपके पैसे का नुकसान होगा। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। कुछ वीडियो में फ्रेंड्स आपने हमें बहुत सपोर्ट किया है जिसके कारण हमारा ये चैनल थोड़ा सा ग्रो कर पाया, पर कभी-कभी बीच-बीच में मैं गैप कर देती हूँ, मेरी ही गलती है क्योंकि क्या करें, कभी-कभी कुछ काम ऐसे पड़ जाते हैं कि जिन्हें करना होता है तो एक-एक दो-दो महीने में वीडियो अपलोड नहीं कर पाती हूँ। पर फ्रेंड्स आप रेगुलर करती रहूँगी। बारिश का सीज़न है फ्रेंड, तो ये जो मेरा प्लांट था, इसके अंदर इस लगा हुआ था फ्रेंड स्नेक प्लांट। तो मैं गई थी लखनऊ मकान बनवाने तो ये पूरी तरह से सूख गया था क्योंकि कोई केयर नहीं किया। तब मैंने फिर से इसमें मिट्टी भरा। ये हाथी है फ्रेंड सेरेमिक, और बहुत अच्छा है। तो आज सोचा कि लाओ थोड़ा सा बालू मिला के मिट्टी डाल के अच्छे अच्छे खूबसूरत से पोर्टुला के प्लांट्स डाल दें। ये लक्ष्मण बूटी इसे कहते हैं, ऑफिस प्लांट के नाम से भी ये जाना जाता है। यानी ये आठ या नौ बजे से खिलता है, दो से ढाई बजे तक ये खिला रहता है। देखिए इसके कलर्स भी बहुत खूबसूरत हैं। मेरे पास वाइट, पिंक, गुलाबी, लाल हर तरह के हैं। और ये दूसरे भी एक प्लांट हैं, ये भी सेम पोर्टुला के तरह ही है, मुझे इसका नाम नहीं पता फ्रेंड्स, पर ये भी बहुत ही खूबसूरत होता है। ये सेम उसी तरह है जो एक साग जंगली हमें मिलता है और मेरे बगीचे में भी बहुत है, मैं खाने में यूज़ करती हूँ। उसी की तरह इसकी लीव्स हैं, पर थोड़ा सा डिफरेंस है कि इसमें बड़े-बड़े फ्लावर खिलते हैं और उसमें नहीं खिलते। इन्हें लगाना बहुत ही आसान है। अगर आप एक ही लाएंगे डाली और फिर उसके टुकड़े-टुकड़े कर देंगे। मैं भी एक किसी फ्रेंड्स के यहाँ से एक-एक कलर की एक-एक डालियाँ लाई थी और अब मेरे बगीचे में बहुत ज़्यादा हो गया था तो मुझे उखाड़ना पड़ गया फ्रेंड्स। बीच-बीच में तीन से चार महीने में इसकी फिर से रिपोर्टिंग अगर आप करेंगे तो ये पूरी तरह से फूल से भरे रहेंगे और बहुत इजी ग्रोइंग है फ्रेंड्स। बरसात में ये आसानी से लग जाते हैं। फ्रेंड्स एक बार ट्राई कीजिएगा, एक ही गमले में हर कलर के फ्लावर लगा देंगे तो ये देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। कैसा लगा मेरा ये वीडियो फ्रेंड्स, मुझे कमेंट तब तक कीजिए और वीडियो में बने रहिएगा। आगे बहुत ही यूज़फुल सी kitchen tips मैं बताने वाली हूँ। मैंने फ्रेंड छोटे से डिब्बे में कैसे हम बोतल में मनी प्लांट लगाए, बहुत ही खूबसूरत है और बहुत अच्छी तरह से ग्रो कर रहा है। उस वीडियो का भी लिंक मैं दे दूंगी। इस तरह के छोटे-छोटे बोतल हों या आपके पास कप्स हों, उसमें भी आप अपने प्लांट ग्रो कर सकते हैं, जिससे आपको ऑक्सीजन की शॉर्टेज नहीं होगी। फ्रेंड्स मॉर्निंग का समय है तो देखिए मेरे पास पेस्ट ख़त्म हो गया। ऐसी सिचुएशन सबके पास आती है। तीन चार इसमें मेरे पास पेस्ट थे पर सब नीचे चले गए, तो मैंने सोचा लाओ, मैंने कर तो लिया निकाल के मुश्किल से, पर मैंने सोचा आज आपको हैक्स ये बता दूं क्योंकि सबको इस तरह की परेशानी आती है। फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर लास्ट तक वीडियो पे बने रहिएगा क्योंकि आगे ये वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है। तो इसे इस तरह से फंसा के भी आप कर सकते हैं। आगे मैं और एक ट्रिक बताऊंगी आपको जिसमें इस तरह से फोक को फंसाना नहीं पड़ेगा, फिर भी आप इसे अच्छे से पेस्ट को खींच लेंगे। पेस्ट एकदम प्रेस करके हम निकाल रहे थे तो निकल नहीं रहा था। फ्रेंड, इस तरह से फिर इसे मोड़ लीजिए और यहाँ बाइंडर क्लिप्स आप लगा सकते हैं। तो ये अच्छे से सिक्योर हो जाएगा, ऊपर का पोर्शन निकल जाएगा और कहीं आपका पेस्ट पीछे नहीं जाएगा। वैसे तो इसमें जाता नहीं है फ्रेंड्स, पर देखिए हम इस तरह दिखा रहे हैं, इतना है। ये आपके पाँच से छः दिन यूज़ हो जाएगा। तो इसे आप फेंक देते तो पाँच छः दिन का पेस्ट का पैसा आपका बेकार होता ना। इस तरह से फिर आप जब चाहें इसका यूज़ कर सकते हैं। तो हम सभी हिंदुस्तानियों का ये ये आदत होती है कि जुगाड़ू बहुत होते हैं और छोटी छोटी चीज़ को भी बेकार नहीं होने जाते, देते, ख़ास तौर पे घर की गृहिणियाँ। तो अब देखिए दूसरा पेस्ट भी है, मैंने सोचा लगे हाथ सारे पेस्ट को ठीक से पूरा कर दें और इसके साथ ही मैं क्रीम के लिए भी आपको टिप्स दूंगी। यानी जो भी ट्यूब हो, जब एक दिन आप करना शुरू कीजिए तो चेक करके सारे ट्यूब्स को इस तरह से एक साथ ही आगे कर देंगे तो बार-बार आपको ये काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जिससे आपके समय और पैसे दोनों की बचत होगी फ्रेंड्स, और हमें पता चलेगा कि कितने पेस्ट हमारे पास हैं। इसीलिए मैं ढेर सारे पेस्ट छोटे-छोटे ले आ देती हूँ, तीन चार, ताकि ये पड़े रहें और तो एक साथ हम अलग-अलग पेस्ट का यूज़ कर सकें। कोलगेट के, हिमालयन के, फ्रेंड क्लोज़अप, तरह तरह का जैसा भी होता है, मिसवाक, सारे यूज़ करते हैं हम। तो मीडियम साइज़ के ला देती हूँ और फिर उन्हें रेगुलर चेंज घर में रहेगा तभी तो हम करेंगे। और अब ये देखिए हमारे पास वीको का है पाउच, ये ख़त्म हो गया है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इसमें नहीं, ये फूला सा दिखता है। तो मैंने सोचा लगे हाथ इसका भी काम आज तमाम कर दूं, यानी इसे भी ठीक कर दूं, ताकि मुझे पता चल सके कि कितनी क्रीम है। हर महीने तो ये चीज़ें खरीदी नहीं जाती हैं फ्रेंड्स, तो एक साथ आ जाती हैं, फिर तीन चार महीने जब चलती हैं। वैसे तो ये हम चोट वगैरह कट-वट होते हैं लगाते हैं, या कहीं फोड़े फुंसी हो गए तो इसका यूज़ बहुत ही अच्छा होता है। इसमें चंदन हल्दी है जिसके कारण ये बहुत फ़ायदा करती है। देखिए इस तरह से इसे हम प्रेस किए और छोटी-छोटी पिनें लगा देंगे ताकि ये पूरी तरह प्रेस रहें, क्योंकि ये पिन जो है फ्रेंड्स नहीं लगेगी तो ये पीछे आ जाएगा। इसमें बहुत ज़्यादा एयर होता है जिसके कारण हमें पता भी नहीं चलती कि कब हमारी ख़त्म हुई और कब नहीं।
इस तरह से हम इन्हें सिक्योर करके रख लेंगे। आप इन्हें छोटी सी छोटी जगह में अगर मोड़ देंगे तो रख सकते हैं। फ्रेंड्स, मैंने छोटा सा एक बॉक्स लिया था, पिन लगाने के बाद सोचा कि उसके अंदर चला जाएगा, पर उसके अंदर नहीं जा पाया। मैंने रखने की बड़ी कोशिश की, उसके बाद मैंने इसे चश्मे के बॉक्स में रखा। और छोटी वाली पिन को अगर आप चाहें तो यस हुक में भी यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या हमारी टिप्स यूज़फुल लगी या इसमें से कौन। बरसात आते ही हम खुश हो जाते हैं, पर कुछ प्लांट ऐसे हैं जो सड़ जाते हैं, जैसे जेड प्लांट। दो तीन दिन हमारे गमले में पानी रुक गया था फ्रेंड्स, फिर मैंने देखा इसकी पत्तियां मुझे वो चमक नहीं दे रही थी, ख़राब हो रही थी, तो मैंने लाया और फिर उसे सिंक में अच्छे से धुला और इसे बगीचे में भेजा और देखा कि पलटने के बाद कि इसमें होल नहीं है। कुछ गमले ऐसे आते हैं जिनमें होल नहीं है और जब प्लांटिंग हो रही थी तो किसी ने ये केयर नहीं किया, फिर मुझे होल बनाना पड़ा। होल बनाने के बाद कुछ ईंट या पत्थर के टुकड़े हमने रखा, फिर उसके बाद इसके अंदर मिट्टी डाल। अब हम इसमें जेड प्लांट अपने फ्रेंड फटाफट लगा लेंगे। अगर हम ऐसा नहीं करते, देखते नहीं, तो ये बरसात के पानी से हमारा जेड प्लांट पूरी तरह से ख़राब हो जाता। दो गमलों में हमने शिफ्ट किया है, ये देखिए इस साइड जो है सेम उसी तरह दो अच्छे से पॉट हमारे पास रहे। बरसात के दिनों में देखिए पौधे कितने अच्छे हरे हो गए जो सूख गए थे। तो इस तरह से मानसून में पौधे कुछ पानी ज़्यादा चाहते हैं तो वो तो अच्छे स्वस्थ हो जाते, पर जिन्हें पानी कम चाहिए फ्रेंड्स, उसमें ड्रेन बहुत अच्छा होना चाहिए, नहीं तो पानी से हटा दीजिए। आपको हमारी ये सारी kitchen tips कैसी लगी फ्रेंड्स, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friends.